नमस्कार दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम आपके लिए सर्व पित्रकार्य अमावस्या की पौरानिक कहानी लेकर आए हैं पौरानिक मानिताओं के अनुसार श्रेष्ट पित्र अगनी श्रवात और वरही श्रवात की मांसी कन्या अश्रोदा घूर तपस्या कर रही थी वह तपस्या में इतनी लीम थी कि देवताओं के एक हजार वर्ष बीट गए उनकी तपस्या के तेज से पित्र लोग भी प्रकाशित होने लगा प्रसन्न होकर सभी श्रेष्ट पित्र गण अश्रोदा को वर्दान देने के लिए एकत्र हुए उन्होंने अश्रोदा से कहा हे पुत्री हम सभी तुम्हारी तपस्या से अती प्रसंद है इसलिए जो चाहो वर मांग लो लेकिन अश्रोदा ने पित्रों की तरफ ध्यान नहीं दिया वह उन्मे से एक अती तेजस्वी पित्र अमावसु को पलग झपकाए बिना निहारती रही पित्रों के बार बार कहने पर उसने कहा हे पित्र देव क्या आप मुझे सच में वर्दान देना चाहते हैं इस पर तेजस्वी पित्र अमावसु ने कहा हे अश्रोदा वर्दान पर तुम्हारा अधिकार है इसलिए निसन कोच होकर मांगो अश्रोदा ने कहा प्रभू यदि आप मुझे वर्दान देना ही चाहते हैं तो मैं आपके साथ का आनंद चाहती हूँ अश्रोदा के इस तरह कहने पर सभी पित्र क्रोधित हो गए उन्होंने अश्रोदा को श्राप दिया कि वह पित्र लोग से पतित होकर प्रत्वी लोग पर जाएगी पित्रों के इस तरह श्राप दिये जाने पर अश्रोदा पित्रों के पैरों में गिलकर रोने लगी इस पर पित्रों को दया आ गई उन्होंने कहा अश्रोदा तुम पतित यौनी में श्राप मिलने के कारण मत से कन्या के रूप में जनम लोगी भगवान प्रह्मा के वन्षज महर्शी पराशर तुम्हें पती के रूप में प्राप्त होंगे तुम्हारे गर्व से भगवान व्यास जनम लेंगे उसके उपरांत भी अन्य दिव्य वंशों में जर्म लेते हुए तुम श्राप मुक्त होकर फुनह पित्र लोप में वापस आ जाओगी पित्रों के इस तरह कहे जाने पर अश्रोदा शांत हुई अपने तेज एवन सौंदर्य से अपसराओं को भी लज्जित करने वाली अश्रदा के प्रणय निवेदन को अस्वीकार किये जाने पर सभी पित्रों ने अमावसू की प्रशंसा की और वर्दान दिया हे अमावसू आपने मन को भटकने नहीं दिया इसलिए आज से यह तित्री अमावसू के नाम से जानी जाएगी ऐसा कोई भी प्राणी जो वर्ष में कभी भी श्राद तरपन नहीं करता है अगर वह इस तित्री पर श्राद करेगा तो उसे सभी तित्रीयों का पूर्ण फल प्राप्त होगा तभी से इस तित्री का नाम अमावसू अमावस्या हो गया और पित्रों से वर्दान मिलने के फल स्वरू अमावस्या को सर्व पित्र श्राद के लिए सर्व श्रेश्ट फुन्न फल दाई माना जाता है